अध्यायते है प्रकृती, पुरुष तथा चेतना अर्जुन ने कहा हे कृष्ण मैं प्रकृती एवं पुरुष, छेत्र एवं छेत्रग्य तथा ज्यान एवं गे के विशय में जानने का इच्छुख हूँ श्री भगवान ने कहा, हे कुंति पुत्र, यह शरीर छेत्र कहलाता है और इस शेत्र को जानने वाला छेत्र ग्या है हे भरतवन्शी, तुम्हें ग्यात होना चाहिए कि मैं भी समस्त शरीरों में ग्याता भी हूँ और इस शरीर तथा इसके ग्याता को जान लेना ग्यान कहलाता है ऐसा मेरा मत है अब तुम मुझसे यह सबसंग्षेप में सुनो कि कर्म छेत्र क्या है, यह किस प्रकार बना है, इसमें क्या परिवर्तन होते हैं, यह कहां से उत्पन्न होता है, इस कर्म छेत्र को जानने वाला कौन है और उसके क्या प्रभाव है विभिन वैदी ग्रंथों में विभिन रिशियों ने कारेकलापों के छेत्र तथा उन कारेकलापों के ज्याता के ज्यान का वर्णन किया है। इसे विशेश रूप से विदान्त सूत्र में कारेकारण के समस्त तर्क समेत रस्तुत किया गया है। पंच महाभूत, अहंकार, बुद्धी, अव्यक्त, दसों इंद्रियां तथा मन, पांच इंद्रिय विशय, इच्छा, द्वेश, सुख, दुख, संघात, जीवन के लक्षन तथा ध्यर्य, इन सब को संख्षेप में कर्म का छेत्र तथा उसकी अंत्य क्रियाएं कहा जाता है विनम्रता, दंबहींता, अहिंसा, सहिश्नुता, सरल्ता, प्रामानि गुरु के पास जाना, पवित्रता, इस्थिर्ता, आत्मसैयम, इंद्रिय त्रप्ती के विशयों का परित्याग, अहंकार का अभाव, जन्म, मृत्यु, रधावस्था, तथा रोग के दोशों के अनु वस्तों की मम्ता से मुक्ती, अच्छी तथा बुरी घटनाओं के प्रती संभाव, मेरे प्रती निरंतर अनन्य भक्ती, एकांते स्थान में रहने की इच्छा, जन्समु से विलगाव, आत्मसाक्षातकार की महत्ता को सुईकारना, तथा परमसत्य की दार्षनिक खोज, इन के अतरिक्त जो भी है, वह सब अज्ञान है, अब मैं तुम्हें गे के विशय में बतलाऊंगा, जिसे जान कर तुम नित्य ब्रह्म का आस्वादन कर सकोगे, यह ब्रह्म या आत्मा जो अनादी है और मेरे अधीन है, इस भौतिक जगत के कारे कारण से परेस्थित है, उनक वस्तों में व्याप्त होकर अवस्थित है, परमात्म समस्त इंद्रियों के मूल स्रोत हैं, फिर भी वे इंद्रियों से रहित हैं, वे समस्त जीवों के पालन करता होकर भी अनासक्त हैं, वे प्रकृतिक गुणों से परे हैं, फिर भी वे भौतिक प्रकृतिक के समस्त गु जानने या देखने से परे हैं यद्यपी वे अत्यंत दूर रहते हैं किन्तु हम सबों के निकट भी हैं यद्यपी परमात्मा समस्त जीवों के मध्य विभाजित प्रतीत होता है लेकिन वे कभी भी विभाजित नहीं है वे एक रूप में इस्थित है यद्यपिवे प्रत्येक जीव का पालन करता है लेकिन यह समझना चाहिए कि वह सबों का संघार करता है और सबों को जन्म देता है वे समस्त प्रकाशमान वस्तूं के प्रकाश स्रोत हैं वे भवतिक अंदकार से परे हैं और अगोचर हैं वे ज्ञान हैं ग्ये हैं और ज्ञान के लक्ष हैं वे सब के हिरदय में स्थित हैं इस प्रकार मैंने कर्मचेत्र, ज्यान तथा ग्ये का संग्षेप में वर्णन किया है। इसे केवल मेरे भक्त ही पूरी तरह समझ सकते हैं और इस तरह मेरे सुभाव को प्राप्त होते हैं। प्रकृती तथा जीवों को अनादी समझना चाहिए। उनके विकार तथा गुण प्रकृती जन्य हैं। प्रकृती समस्त भोतिक कारणों तथा कार्यों की हेतु कही जाती है। और जीव इस संसार में विविद सुक दुख के भोग का कारण कहा जाता है। इस प्रकार जीव प्रकृती के तीनों गुणों का भोग करता हुआ, प्रकृती में ही जीवन बिताता है। यह उस प्रकृती के साथ उसकी संगती के कारण है। इस तरह उसे उत्तम तथा अगम योनिया मिलती रहती हैं। तो भी इस शरीर में एक अन्य दिव्य भोगता है जो इश्वर है परमस्वामी है और साक्षि तथा अनुमति देने वाले के रूप में विध्यमान है और जो परमात्मा कहलाता है जो व्यक्ति प्रकृति, जीव तथा प्रकृति के गुणों की अंतक्रिया से सम्मंदित इस विचारधारा को समझ लेता है उसे मुक्ति की प्राप्ति सुनिश्चित है उसकी वर्तमान इस्तिती चाहे जैसी हो यहाँ पर उसका पुनर जन्म नहीं होगा कुछ लोग परमात्मा को ध्यान के द्वारा अपने भीतर देखते हैं तो दूसरे लोग ज्ञान के अनुशीलन द्वारा और कुछ ऐसे हैं जो निश्काम कर्म योग द्वारा देखते हैं ऐसे भी लोग हैं जो यद्यपिया ध्यात्मि ज्ञान से अवगत नहीं होते पर अन्यों से परम पुरुष के विशय में सुनकर उनकी पूजा करने लगते हैं ये लोग भी प्रामानिक पुरुषों से श्रवन करने की मनुवृत्ती होने के कारण जन्म तथा मृत्यू के पत्थ को पार कर जाते हैं हे भरतवन्शियों में श्रेश यह जान लो कि चर तथा अचर जो भी तुम्हे अस्तित्तु में दीख रहा है वह कर्म छेत्र तथा छेत्र के ग्याता का संयोग मात्र है जो परमात्मा को समस्त शरीरों में आत्मा के साथ देखता है और जो यह समस्ता है कि इस नश्वर शरीर के भीतर न तो आत्मा नहीं परमात्मा कभी भी विनश्ट होता है वही वास्तों में देखता है जो व्यक्ति परमात्मा को सर्वत्र तथा प्रत्येक जीव में समान रूप से वर्तमान देखता है, वह अपने मन के द्वारा अपने आप को भरष्ट नहीं करता, इस प्रकार वह दिव्य गंतव्य को प्राप्त करता है, जो यह देखता है कि सारे कारे शरी द्वारा संपन कि जाते हैं जिसकी उत्पत्ति प्रकृति से हुई है और जो देखता है कि आत्म कुछ भी नहीं करता वही यतार्थ में देखता है जब विवेकवान व्यक्ति विभिन भावतिक शरीरों के कारण विभिन सरूबों को देखना बंद कर देता है और यह देखता है कि किस प्रकार से जीव सर्वत्र फैले हुए हैं तो वे ब्रह्म बोध को प्राप्त होता है शाश्वद्रष्टी संपन लोग यह देख सकते हैं कि अविनाशी आत्म दिव्वे शाश्वद तथा गुणों से अतीत है हे अरजुन भावतिक शरीर के साथ संपर्क होते हुए भी आत्म न तो कुछ करता है और न लिप्त होता है यद्यपी आकाश सर्व व्यापी है किन्तु अपनी सुक्ष्म प्रकृती के कारण किसी वस्तु से लिप्त नहीं होता इसी तरह ब्रह्म द्रश्टी में इस्थित आत्मा शरीर में इस्थित रहते हुए भी शरीर से लिप्त नहीं होता हे भरत पुत्र जिस प्रकार सूर्य अकेले इस सारे ब्रह्मान को प्रकाशित करता है उसी प्रकार शरीर के भीत रिस्थित एक आत्मा सारे शरीर को चेतना से प्रकाशित करता है जो लोग ज्यान के चक्षों से शरीर तथा शरीर के ग्याता के अंतर को देखते हैं और भवबंधन से मुक्ति की विधी को भी जानते हैं उन्हें परमलक्षे प्राप्त होता है